हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से रिलेटेड सही, सटीक एवं संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो किसी भी प्रकार की दवा की जानकारी चाहिए तो एक बार हमारे इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन terifort injection के बारे में। जी हाँ, ये जो terifort injection है ना, ये कब लगाया जाता है? जब किसी की हड्डी फ्रैक्चर हो जाती है। जी हाँ, टूटी हड्डियों को जोड़ने वाला ये इंजेक्शन होता है। साथ ही साथ ऑस्टियोपोरोसिस की समस्याएं हैं, चाहे वो बुजुर्ग पेशेंट हो या आम पेशेंट, जो भी हड्डियों से रिलेटेड समस्याएं हैं वहां पे डॉक्टर इस इंजेक्शन को लगाते हैं और इसका बहुत ही बेहतरीन असर देखने को मिल जाता है। तो आज हम जानेंगे इस terifort injection के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या-क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहां-कहां देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस इंजेक्शन की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, terifort injection के अंदर अगर हम मेन कंपोजिशन की बात कर लें तो क्या मिला होगा? Teriparatide मिला होगा। जी हाँ, जो कि पचहत्तर माइक्रो, साढ़े सात सौ माइक्रोग्राम के अमाउंट में यहाँ पे मिला होगा। इप्का लैबोरेटरीज लिमिटेड इसको मैन्युफैक्चर करती है, जो कि एक बहुत ही मानी जानी कंपनी है। और इसे हम रेफ्रिजरेटर यानी कि लगभग दो से आठ डिग्री सेल्सियस पे हम इसको स्टोर करते हैं, फ्रिज नहीं करना है, इतने ही टेम्परेचर पे इसको स्टोर करते हैं। और तीन एम एल का जो एक कार्ट्रिज आता है उसकी कीमत साढ़े सात हजार। जी हाँ, बहुत ही महंगा इंजेक्शन होता है क्योंकि बहुत ही हाई पावर का इंजेक्शन होता है, टूटी हड्डियों को जोड़ सकता है, ऑस्टियोपोरोसिस में भी होता है। तो यहाँ पे इसकी एमआरपी साढ़े सात हजार होती है, मार्केट में अन्य अन्य दामों पे मिल सकती है। फिर हम बात करेंगे इसके यूजेस की। तो ये terifort injection खासकर एक तरह से किस कैटेगरी की ड्रग है, एक तरह से एनाबोलिक एजेंट होता है। एनाबोलिक एजेंट क्या होते हैं? जो कि बोन के फॉर्मेशन को प्रमोट करने के लिए जाने जाते हैं। तो उसी क्लास की ये मेडिसिन होती है जो कि आपके किस जो आपका मेन हो गए या आपके जो आपके पोस्ट मेनोपॉजल वुमेन होती हैं, ज़्यादा जो बुजुर्ग हो जाती हैं वो वुमेन, उसमें जो ऑस्टियोपोरोसिस वाली समस्या है, हड्डियों का क्षरण होता है, हड्डियां ब्रिटल हो जाती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं, उसकी समस्या को दूर, दूर करेगा। साथ ही साथ ये आपका जो फ्रैक्चर हो जाएगा, यानी कि जो आपका बहुत ज़्यादा हड्डियां टूट जाती हैं, है ना, फ्रैक्चर हो जाता है, तो वहाँ पे फ्रैक्चर को रिकवर करने के लिए, हड्डियों को जोड़ने के लिए, मजबूत बनाने के लिए ये इंजेक्शन डॉक्टर लगाते ही लगाते हैं। फिर हम बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है। तो ये इंजेक्शन जो एनाबोलिक एजेंट है, जो कि बोन फॉर्मेशन को क्या करती है, नए बोन फॉर्मेशन को प्रमोट करती है, उसके फॉर्मेशन को स्टिमुलेट करने का काम करती है, जिससे बोन की डेंसिटी इंप्रूव होगी और जो आपका स्पाइनल फ्रैक्चर हुआ या बोन का फ्रैक्चर का रिस्क होता है ना, वो भी डिक्रीज हो जाएगा। कुल मिला जुला के हड्डियों को मजबूत करने के लिए और हड्डियों को फॉर्मेशन के लिए ये आपका teriparatide यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होगा। फिर हम बात करेंगे इसके डोजेस, सही डोज क्या होगा। तो देखिए, सही डोज तो हमेशा आपके डॉक्टर के हिसाब से रहेगा तो ज़्यादा सही है, क्योंकि वो कंडीशन के हिसाब से डोज बताते हैं, कभी भी खुद से न लगाएं।
डॉक्टरी सलाह के बाद ही इसे उपयोग करना चाहिए। फिर हम बात करेंगे इसके प्रिकॉशन, क्या सावधानी रखनी है। तो भैया सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर, फार्मासिस्ट या नर्स के द्वारा ही लगवाएं, खुद से कभी सेल्फ इंजेक्ट ना करें। 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए ये रिकमेंड नहीं की जाती है। साथ ही साथ अगर आपके बॉडी में हाई कैल्शियम लेवल है तो वहाँ पे कॉन्ट्राइंडिकेशन हो सकता है, तो आप वहाँ पे ध्यानपूर्वक ही इसे यूज करें। फिर हम बात करेंगे इसके साइड इफेक्ट। साइड इफेक्ट देखिए वैसे तो जल्दी नहीं आएगा, लेकिन अगर आप सही तरीके से यूज़ नहीं किए, बहुत ज़्यादा आपने डोज ले लिया या आपको सूट नहीं किया, तो क्या हो सकता है, जॉइंट में पेन थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है। जहाँ पे इंजेक्शन लगेगा थोड़ा सा स्वेलिंग, रेडनेस, इरिटेशन हो सकता है, जी मचलाना, लेग में क्रैम्प आना, ये सब समस्याएं हो सकती है जो कि रेयर है। सही तरीके से यूज करने पे ये चीज़ें नहीं होगी। सो, ये था आपका terifort का इंजेक्शन, जिसमें teriparatide एक इंजेक्शन होता है जो कि आपके हड्डियों को जोड़ने के लिए, बोन के फॉर्मेशन में, साथ ही साथ ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या को दूर करने के लिए यह इंजेक्शन लगाया जाता है। इस इंजेक्शन की जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो ढेर सारी इंजेक्शन की जानकारी हमने अपने इस चैनल पे दे रखी है, उसको भी जरूर विजिट कीजिएगा। साथ ही साथ दवा की हर एक जानकारी हमारे इस चैनल पे मिलती रहती है, तो लाइक Share सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अन्य दवा की जानकारी के साथ, तब तक के लिए thank you so much, all the very best.